नमस्कार, आपका अपने चैनल Latest Job Update में स्वागत है। आज की जो नई notification मैं लेकर के आया हूँ वो ISRO की तरफ से निकल कर के आ रहा है, Indian Space Research Organisation ISRO, जिसमें से टोटल 526 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसकी एज क्राइटेरिया क्या रहेगी, वैकेंसी की कौन कौन से पद निकाले गए हैं और इसका फीस वगैरह क्या रहेगा और इसका डेट और एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, इन सभी के विषय में आज के Video में बात की जाएगी। तो Video को शुरू करने से पहले आप लोगों से आग्रह है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ शेयर करें, ताकि आने वाले भविष्य में भी इसी तरह की Latest Job Update उन्हें मिल सके। तो Video में हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं कि notification यहाँ निकाल दिया गया है ISRO की तरफ से। साथ ही साथ बताया है कि ISRO का संस्थान क्या है, वो क्या कार्य करती है। तो ISRO के बारे में थोड़ा सा ब्रीफ इन्फॉर्मेशन दिया गया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अंतरिक्ष विभाग के केंद्र या फिर यूनिट व्यापक के रूप में सामाजिक लाभ हेतु और आत्मनिर्भरता प्राप्त करते हुए देश की सेवा करने एवं प्रमोचक रॉकेटों तथा संचार या दूरसंचार संवेदन उपग्रहों के डिजाइन तथा निर्माण की क्षमता का विकास करने एवं उसके बाद उन्हें प्रमोचित करने हेतु अंतरिक्ष अनुप्रयोग, अंतरिक्ष विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी के विकास में अनुसंधान विकास गतिविधियों में संलग्न है। यानी कि ISRO जो है भारत में रॉकेट लॉन्चर, किसी प्रकार के मिसाइल वगैरह के लिए जो है लॉन्च करने के लिए या फिर उपग्रह के संचार के सेवा को बहाल करने के लिए ये प्रतिबद्ध रहती है। साथ ही साथ हम लोग यहाँ पर notification में नीचे आ जाते हैं। तो इसमें बताया है कि पे लेवल चार जो रहेगा आपका, मैट्रिक्स लेवल चार जो सैलरी रहेगा, उसके आधार पर कुछ रिक्तियाँ निकाली गई हैं। तो ये जो रिक्तियाँ हैं ये online के माध्यम से मांगी गई है। तो रिक्तियों का जो आपका डिटेल है वो किस इस प्रकार से है। जैसे कि हम लोग देख सकते हैं कि क्षेत्र के हिसाब से इसमें जोन के हिसाब से बांटा गया है। उसमें आपका अनारक्षित, अति पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति सभी के लिए और विकलांग व्यक्तियों के लिए भी अलग अलग सीट रिजर्वेशन दिया गया है। तो अहमदाबाद से टोटल जो पोस्ट है वो छब्बीस निकल करके आ रही है। बेंगलुरु से आपका निकल करके आ रही है आपका टोटल आपका 125 निकल करके आ रही है। नीचे आ जाते हैं हम लोग, हासन क्षेत्र से आपका जोन से निकल के आ रही है टोटल 16 पोस्ट है। हैदराबाद से निकल करके आ रही है टोटल 35 है। श्रीहरिकोटा से निकल करके आ रही है चौवन है और तिरुवनंतपुरम से निकल करके आ रही है तिरासी है। टोटल यहाँ पर जो है वो तीन सौ उनचालीस पोस्ट दिया हुआ है। ये जो पोस्ट दिया हुआ है वो सहायक असिस्टेंट के लिए दिया हुआ है। तो सहायक असिस्टेंट के लिए टोटल पोस्ट जो है यहाँ पर तीन सौ उनचालीस दी हुई है। साथ में हम लोग आ जाते हैं पद संख्या दो में, यानी कि पोस्ट कोड टू में आ जाते हैं, जिसमें से कि कनिष्ठ व्यक्तिगत सहायक यानी कि जूनियर पर्सनल असिस्टेंट के बारे में बताया गया है, जिसमें से अहमदाबाद जोन के लिए पाँच पोस्ट निकाला गया है, बेंगलुरु के लिए साठ है, हासन के लिए यहाँ पर दिया हुआ है टोटल एक है, हैदराबाद के लिए सोलह है, नई दिल्ली की तरफ से जो निकाला गया है ये पोस्ट ये टोटल दो है, श्रीहरिकोटा के लिए चौबीस है, तिरुवनंतपुरम के लिए 45 बताया गया है यहाँ पर। तो टोटल कुल पोस्ट जो है वो एक सौ तिरपन रखी गई है। ये एक सौ तिरपन पोस्ट जो है वो आपका जूनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए रखी गई है। साथ ही साथ हम लोग नीचे आ जाते हैं, पोस्ट कोड थ्री में आ जाते हैं, जो कि अवर श्रेणी लिपिक के बारे में बताया गया है, अपर डिवीजन क्लर्क्स। तो अपर डिवीजन क्लर्क के लिए बेंगलुरु में सोलह पोस्ट निकाली गई है। टोटल जो है पोस्ट की संख्या सोलह है। तो अपर डिवीजन क्लर्क के लिए सिर्फ बेंगलुरु जोन से ही ये पोस्ट निकला है। आशु लिपिक यानी कि स्टेनोग्राफर के लिए बेंगलुरु से निकाला गया है टोटल चौदह पोस्ट, और जो टोटल पोस्ट है वो चौदह है, यानी कि आशु लिपिक के लिए सिर्फ बेंगलुरु से ही चौदह पोस्ट के लिए निकाला गया है। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है assistant for filling up at autonomous institute under department of space, यानी कि अंतरिक्ष विभाग के अधीन स्वायत्त संस्थानों में भरने हेतु सहायक। अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत सहायक के पदों पर हैदराबाद के लिए दो पोस्ट निकाला गया है, तिरुवनंतपुरम के लिए एक निकाला गया है। टोटल पदों की संख्या यहाँ पर तीन रखी गई है। नीचे आ जाते हैं, छः नंबर पोस्ट में आ जाते हैं। तो अंतरिक्ष विभाग के अधीन स्वायत्त संस्था में भरने हेतु कनिष्ठ व्यक्तिगत सहायक यानी कि जूनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए जो पोस्ट निकाला गया है हैदराबाद के लिए टोटल एक है और कुल पोस्ट जो है इसमें एक ही निकाला गया है। आगे हम लोग आ जाते हैं शैक्षणिक योग्यता यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस के बारे में। तो बताया गया जैसे कि आप लोग असिस्टेंट या फिर upper division clerk post number एक से पाँच तक जो आप भरेंगे, जैसे कि यहाँ पर पोस्ट नंबर एक से पाँच तक बताया गया है, जो कि आपका मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। पोस्ट संख्या ये हो गया आपका एक हो गया, पोस्ट संख्या आपका ये एक हो गया यहाँ पर। उसके बाद दो हो गया जूनियर पर्सनल असिस्टेंट, उसके बाद आपका तीन हो गया, ये तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया। तो यहाँ पर बताया गया कि पोस्ट संख्या एक, तीन एवं पाँच के लिए assistant upper division clerk post number एक, वन, थ्री एंड फाइव के लिए जो शैक्षणिक योग्यता है वो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय द्वारा न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों के साथ होना चाहिए। यदि आपके साथ सी जी पी ए है तो सी जी पी ए जो है आपका टेन पॉइंट के हिसाब से सिक्स पॉइंट थ्री टू के हिसाब से होना चाहिए। यानी कि किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपका जो ग्रेजुएशन है वो सिक्सटी परसेंट होना चाहिए और आपका अगर सी जी पी ए है मार्कशीट में ग्रेजुएशन का तो आपका सिक्स पॉइंट थ्री टू कम से कम होना चाहिए। साथ ही साथ विद्यालय का जो पाठ्यक्रम है वो आपका फुल मोड में भी होना चाहिए। और इसके साथ जो मांगा गया है उसमें मांगा गया है कि आपका कंप्यूटर के में कार्य करने का अनुभव होना चाहिए, यानी कि आपको कोई भी कार्य दे दिया जाएगा तो वो आपको कंप्यूटर में क्लियर करके निकालना है, तो कंप्यूटर का भी ज्ञान होना इसमें जरूरी बताया गया है। उसी तरह यहाँ पर दिया गया है कि जूनियर पर्सनल असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर के लिए पोस्ट नंबर टू, फोर और सिक्स के लिए यहाँ पर बताया गया कि किसी मान्यता प्राप्त किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय घोषित न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक, यानी कि आपका ग्रेजुएशन किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से सिक्सटी परसेंट के साथ होना चाहिए, या फिर आपका जो अगर सी जी पी है मार्कशीट में तो वो सिक्स पॉइंट थ्री टू कम से कम होना चाहिए। साथ ही साथ जो है स्नातक विश्वविद्यालय द्वारा पाठ्यक्रम की अवधि के अंदर पूरा किया गया हो, यानी कि आपका full time graduation regular mode में होना चाहिए। साथ ही साथ अगर ये आपका पास है या फिर इसके अलावे आपके साथ किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय द्वारा घोषित सिक्सटी परसेंट अंकों के साथ आपका वाणिज्यिक या फिर सचिवालयीन कार्य में डिप्लोमा होना चाहिए, या फिर आपका जो मार्कशीट है उसमें six point three two C G P A वाला अगर मार्कशीट है तो six point three two marksheet में कम से कम आपका सी जी पी ए होना चाहिए। तो ये आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है। उसी तरह आशुलिपिक यानी कि स्टेनोग्राफर के रूप में कार्य करने का एक वर्ष का अनुभव होना चाहिए, यानी कि आपको टाइपिंग और स्टेनोग्राफर में कार्य करने का एक साल का अनुभव भी होना चाहिए, वो मांगा गया है इसमें। और स्टेनोग्राफर में ही बताया गया कि अंग्रेजी आशुलिपि में साठ शब्द प्रति मिनट की न्यूनतम गति होनी चाहिए, जिसका आपका एग्जाम भी लिया जाएगा, और कंप्यूटर में भी कार्य करने की निपुणता होनी चाहिए, यानी कि आपको टाइपिंग स्पीड भी अच्छी आनी चाहिए, साठ शब्द प्रति मिनट की होनी चाहिए अंग्रेजी में, और कंप्यूटर कार्य करने का निपुणता भी होना चाहिए, कंप्यूटर का ज्ञान भी होना चाहिए। आयु सीमा की अगर बात की जाए तो एज क्राइटेरिया में एज लिमिट नौ जनवरी दो हज़ार तेईस को अट्ठाईस वर्ष होनी चाहिए, जो कि जनरल कैंडिडेट के लिए है। ओबीसी कैंडिडेट के लिए अति पिछड़ा वर्ग के लिए इकतीस साल रखी गई है। एसटी एससी कैंडिडेट के लिए अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए तैंतीस वर्ष रखा गया है। भारत सरकार के सेवारत कर्मचारी, भूतपूर्व सैनिक, दिव्यांगजनों और विधवा महिलाओं के लिए भारत सरकार के द्वारा जो छूट का प्रावधान है वो रखा गया है। आवेदन करने के बारे में यहाँ पर दिया कि आवेदन किस प्रकार से अभ्यर्थी कर सकते हैं, तो इसमें बताया गया है कि अभ्यर्थी शर्तों के अधीन अनेक पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, यानी कि एक कैंडिडेट अगर क्वालिफाई होते हैं दो तीन चार पोस्ट के लिए तो वो अलग अलग आवेदन भी एक कैंडिडेट डाल सकते हैं। समान या अलग क्षेत्रों के तहत विभिन्न अभ्यर्थी पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, परंतु अलग क्षेत्रों में समान पदों के लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। यानी कि जैसे कि आपका स्टेनोग्राफर का अगर मांगा गया है तो आपका अलग अलग जोन के लिए अगर स्टेनोग्राफर अलग अलग निकला है तो आप सभी के लिए स्टेनोग्राफर डाल नहीं सकते, आप अलग अलग पद के लिए डाल सकते हैं। अलग जोन के लिए अलग पद और अलग जोन के लिए अलग पद के लिए आप डाल सकते हैं। जैसे कि उदाहरण स्वरूप यहाँ पर बताया गया है, उदाहरण के लिए बताया गया उदाहरण था, एक अभ्यर्थी अहमदाबाद क्षेत्र में पद संख्या एक सहायक के लिए बेंगलुरु क्षेत्र अंतरिक्ष विभाग के तहत पद संख्या थ्री के लिए आवेदन कर सकता है, लेकिन वह अहमदाबाद क्षेत्र में पद संख्या एक सहायक के लिए तथा बेंगलुरु क्षेत्र अंतरिक्ष विभाग में तहत पुनः पद सहायक के लिए आवेदन नहीं कर सकता है। तो ये यहाँ पर क्लियर बता दिया गया है, ये उदाहरण स्वरूप। तो इस डिटेल को आप भी ध्यान से देख सकते हैं।
ऑनलाइन फॉर्म करने भरने के बाद आवेदकों को ऑनलाइन पंजीकरण संख्या यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाएगा, जिसे आपको प्रिंट आउट करके अपने पास रखना और अपना जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है वो हमेशा एक्टिवेट रहना है, क्योंकि उसमें नोटिफिकेशन आगे दिया जाएगा। आवेदन शुल्क की अगर बात की जाए तो इसमें जो फ़ी पे है वो कितना रहेगा, फ़ी रहेगा वो अपना प्रत्येक आवेदन के लिए सौ रुपया रखा गया है, यानी कि एक आवेदन एक कैंडिडेट अगर अप्लाई करता है उसे सौ रुपया काटा जाएगा और अगर दो या तीन अप्लाई करते हैं फॉर्म तो अलग अलग सौ रुपये करके काटे जाएंगे। वे अभ्यर्थी जो पद संख्या एक दो तीन चार पाँच छः के लिए आवेदन हेतु इच्छुक है उन्हें अलग से सौ रुपये का आवेदन करना होगा। तो ये क्लियर लिख दिया गया है। और आपका जो ऑनलाइन माध्यम से ही पे, पेमेंट होगा, फॉर्म भी ऑनलाइन माध्यम से भरा जाएगा। आवेदन फॉर्म भरने के बाद आप जो है भुगतान कर सकते हैं ग्यारह जनवरी दो हज़ार तेईस से पहले किसी भी दिन कर सकते हैं आप। ऑनलाइन जमा करने, फॉर्म जमा करने की अंतिम तिथि जो है वो नौ जनवरी दो हज़ार तेईस रखी गई है। तो कैंडिडेट को सलाह दी जाती है कि वो नौ जनवरी से पहले सात जनवरी दो हज़ार तेईस तक ही भुगतान को कंप्लीट करके अपना फॉर्म को फुल फिलअप कर ले और उसका प्रिंट आउट अपने पास रख ले। साथ ही मुख्य पॉइंट में दिया गया अगर अभ्यर्थी चाहे तो तुरंत ऑनलाइन फॉर्म भर के सेम डे में ही पेमेंट कर सकता है और प्रिंट आउट ले सकता है। यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट के विषय में बताया कि सभी महिला, अनुसूचित जनजाति या अनुसूचित जनजाति, भूतपूर्व सैनिक, दिव्यांग व्यक्तियों के लिए किसी प्रकार का आवेदन शुल्क नहीं लगेगा, यानी कि उनको आवेदन शुल्क फ्री कर दिया गया है, कोई भी आवेदन शुल्क नहीं लिया जाएगा। उसी तरह हम लोग नीचे आ जाते हैं तो इसमें बताया है कि ऑनलाइन में आपका फ़ोटो जो है वो आपका जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, फ़ोटो और सिग्नेचर। उसके बाद एनओसी वगैरह यदि अगर अलग से आपके पास कोई डॉक्यूमेंट्स अगर मांगा जा रहा है तो वो भी आपको अपलोड करना होगा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में। चयन प्रक्रिया के बारे में दिया गया तो चयन प्रक्रिया जो होगी वो लिखित परीक्षा अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, गुवाहाटी इत्यादि। लिखित परीक्षा यानी कि आपका रिटन टेस्ट लिया जाएगा जो कि पद संख्या एक तीन पाँच के लिए है और पद संख्या दो चार छः के लिए भी यहाँ बताया गया है। दोनों में कुछ जो है वो सेम रखी गई है कुछ कुछ अलग अलग रखी गई। जैसे कि लिखित परीक्षा जो रहेगी वो 120 मिनट की रहेगी, जो कि आपका मल्टीपल टाइप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा, यानी कि एक प्रश्न रहेंगे उसका चार ऑप्शन दिए रहेंगे, उसमें से आपको सही रखना है और आपको उसका आंसर देना है। उसी तरह पद संख्या दो चार एवं छः के लिए लिखित परीक्षा भी सेम 120 मिनट के ही अवधि की रहेगी। साथ ही साथ अर्हता अंक जो दिया गया है वो अर्हता अंक यहाँ पर आपका जनरल कैंडिडेट के लिए पचास प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, तो ही वो परीक्षा में पास माने जाएंगे। और और जो आपका S T S C S T S C वगैरह और जो छूट प्राप्त श्रेणी है उन्हें ए बी सी डी जो भाग है उन्हें चालीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। साथ ही साथ कौशल परीक्षा के विषय में बात की जाए तो कौशल परीक्षा में लिखित परीक्षा के आधार पर दस पर दस अभ्यर्थियों के साथ रिक्तियों में श्रेणीवार अधिकतम अनुपात श्रेणीवार दस अनुपात में अभ्यर्थियों को कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। यानी कि जो भी लिखित परीक्षा में कैंडिडेट पास होंगे उनको दस गुना में लिखित पर कौशल परीक्षा के यानी स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। कौशल परीक्षा जो आपका ली जाएगा कंप्यूटर के आधार पर रहेगा। कंप्यूटर साक्षरता परीक्षा ली जाएगी, जिसमें आपका कंप्यूटर टेस्ट स्किल टेस्ट के बारे में जानकारी लिया जाएगा। इसमें भी पास होने के लिए जनरल कैंडिडेट को साठ प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है और जो आरक्षित श्रेणी के कैंडिडेट हैं उन्हें पचास प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। साथ ही साथ आपका यहाँ पर दिया हुआ है, अंतिम चयन कौशल परीक्षा में अर्हक पाए जाने वाले अभ्यर्थियों में से लिखित परीक्षा में प्राप्तांक के आधार पर होगा। यानी कि आपका जो लिखित परीक्षा में आप जो कैंडिडेट पास हो जाएंगे उन्हें कौशल परीक्षा में स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। इसी तरह आ जाते हैं हम लोग लिखित परीक्षा जो कि पद संख्या दो, चार एवं छः के लिए बताया गया है, तो वो सेम टू सेम पद संख्या एक, तीन के जैसा ही रहेगा, लिखित परीक्षा रहेगा। अर्हक टेस्ट भी जो बताया गया है वो भी सेम टू सेम रहेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोनों पदों के लिए समान ही है। कौशल परीक्षा जो है तो कौशल परीक्षा भी लगभग लगभग समान ही रहेगा। इस उसके बाद जो आपका कौशल परीक्षा जो कंप्यूटर के लिए लिया जाएगा, तो कंप्यूटर के लिए कौशल परीक्षा जो यहाँ पर लिया जाएगा, ये कौशल परीक्षा कंप्यूटर ज्ञान का परीक्षा तो ली ही जाएगी, साथ ही साथ आशुलिपिक परीक्षा यानी कि स्टेनोग्राफिक टेस्ट भी आपका लिया जाएगा। कौशल परीक्षा कंप्यूटर परीक्षा का पाठ्यक्रम के हिसाब से रहेगा और आपका आशुलिपिक परीक्षा जो है वो अनुबंध चार में दर्शाया गया है वो लिया जाएगा। तो अनुबंध चार जो है वो ऊपर में बताया गया है, उसके हिसाब से आपका कौशल परीक्षा लिया जाएगा। उत्तीर्ण होने उत्तीर्णता होने का मानदंड भी इसमें आपका बताया गया है कि साठ प्रतिशत होने चाहिए कंप्यूटर में पास करने के लिए जनरल कैंडिडेट के लिए, और एस टी एस सी छूट प्राप्त श्रेणियों के लिए पचास प्रतिशत रखा गया। आशुलिपिक परीक्षा जो है वो अनारक्षित के लिए दस गलतियाँ के लिए माफ़ कर दी गई है, अधिकतम दस अंक गलतियाँ कर सकते हैं अनारक्षित श्रेणी के अभ्यर्थी, और बारह प्रतिशत जो है अभ्यर्थी वो आपका रिजर्वे रिजर्व कैंडिडेट बारह प्रतिशत गलतियाँ करेंगे तो उनके लिए ये भी चलेगा। यहाँ पर वेतनमान और भत्ते के लिए बात की है, पे स्केल क्या रहेगा, तो चयनित अभ्यर्थियों को वेतन मैट्रिक्स के स्तर फोर में सहायक यानी कि पे मैट्रिक्स फोर रहेगा, जिसमें से कि सहायक, कनिष्ठ, व्यक्तिगत सहायक, अवर श्रेणी लिपिक तथा आसोपी लिपिक के रूप में नियुक्त किया जाएगा तथा प्रतिमाह न्यूनतम वेतन पच्चीस हज़ार पाँच सौ मूल वेतनमान दिया जाएगा। इसके अतिरिक्त विषय पर मौजूद नियमों के अनुसार महंगाई भत्ता, डीए, मकान किराया भत्ता, एचआरए भत्ता भी दिया होगा, यानी कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ के अलावा भी आपका डीए, एचआरए वगैरह सारा चीज़ आपका दिया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ बताया कि निर्दिष्ट रिक्तियों की संख्या अनंतिम, यानी कि आपका जो है पोस्ट जो भी आपका दिया हुआ है वो दर्शा दिया गया है। साथ ही साथ ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ बताया कि the post are temporary but likely to continue, ये जो पोस्ट है वो टेम्पोररी बेसिड है लेकिन ये आगे भी चलता ही रह, रहेगा ऐसा बताया जा रहा है, तो ये पोस्ट चलता ही रहेगा। लगभग समझिए कि आपका परमानेंट के हिसाब से ही रहेगा लेकिन ये चलता ही रहेगा। साथ ही साथ इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर दिया गया है, कौशल परीक्षा के लिए उपस्थित होने वाले अभ्यर्थियों को ऑनलाइन साक्षात्कार के स्थान पर इंगित किए गए शहर में सबसे छोटे मार्ग से आने जाने हेतु द्वितीय श्रेणी के रेलवे किराए की प्रतिपूर्ति की जाएगी।
तो ये जो है, ये साथ ही साथ बताया कि छोटे जगहों या छोटे गांव वगैरह से आने वाले, छोटे रास्तों से आने वाले कैंडिडेट के लिए रेलवे का सेकंड श्रेणी में आपका किराया भी वहन की, पे किया जाएगा। साथ ही साथ आपका साक्षात्कार का आने के समय में आपका जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ लिया बताया गया है वो आपको मूल आपका जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह है वो लेकर के आना है, वो बताया गया है। लिखित परीक्षा के लिए आने पर किसी प्रकार का भत्ता जो है वो देय नहीं किया जाएगा। साथ ही साथ बताया गया कि किसी प्रकार का प्रश्न या फिर कोई भी संदेह हो या किसी भी प्रकार का कोई प्रॉब्लम आपको फॉर्म वगैरह भरने में किसी तरह की आ रही हो तो एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है जो कि ईमेल आईडी है। तो वो ईमेल आईडी यहाँ पर R M T dash I C R B at the rate ISRO dot G O V dot in को ईमेल भेजना चाहिए, जो कि आपका विज्ञान से संबंधित कोई भी क्वेरी या फिर प्रश्न हो सकता है, आप पूछ सकते हैं। साथ ही साथ बताया कि लिखित परीक्षा पूरा होने के तीन कार्य दिवसों के अंदर आपका जो आंसर की है जो वेबसाइट में दे दिया जाएगा और जो अभ्यर्थी है, कैंडिडेट है, वो अपना आंसर की को सिलेक्ट करके वहाँ पर देख सकते हैं। किसी प्रकार का यदि कोई गलती है तो आप ईमेल आईडी के माध्यम से ही उसे जांच के लिए दोबारा भेज सकते हैं। और लास्ट लास्ट में आपका अंतिम डेट के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो अंतिम डेट जो है ऑनलाइन पंजीकरण प्राप्त हो, प्रारंभ होने की तिथि जो है वो 20 दिसंबर 2022 रखी गई है। ऑनलाइन पंजीकरण की अंतिम तिथि जो है वो 9 जनवरी 2023 रखी गई है। और शुल्क भुगतान का जो अंतिम तिथि है, फीस पे जो एग्जामिनेशन का होगा वो आपका ग्यारह जनवरी दो हज़ार तेईस रखा गया है। तो इस डेट को विशेष रूप से ध्यान में रखें और कोशिश करें कि अंतिम डेट से पहले ही फ़ी वगैरह को पे कर ले, फॉर्म को भर ले, क्योंकि लास्ट डेट में सर्वर प्रॉब्लम होने के कारण, लोड भरने के कारण ऐसा भरने में बहुत ही दिक्कत हो सकती है। और किसी भी तरह के अपडेट्स के लिए आप W W dot ISRO dot G O V dot in के साइट पर रेगुलर विजिट करते रहें, तो वहाँ पर आपको बताया जाए कि ये फॉर्म से संबंधित कब एडमिट कार्ड है, क्या क्या नोटिफिकेशन है, वो चीज़ देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को आज का हमारा ये वीडियो अवश्य ही जानकारी वर्धक रहा होगा। साथ ही साथ आप लोगों से आग्रह है कि कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो से संबंधित किसी प्रकार के प्रश्न हो आपके मन में या किसी प्रकार की दुविधा हो या समझने में परेशानी हो रही हो तो आप हमें डायरेक्ट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इससे संबंधित मैं जो भी इसका आंसर हो मैं आपको देने का प्रयास करूंगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।